लाइज, विल्कुम्टो क्यूरियाज दोस्तों क्या आप कभी सोचे हैं कि जेबरा की बॉड़ी में बलाक आड़ हैट स्ट्रिप्स क्यूं होता है यह सवाल को लेकर कई साइन्टिस्ट कई तरह की पसिबल आंसर देते हैं जैसे कि रिसेंटली एक रिसर्स से पता चला है कि जेबरा की ब्लाक और वाइट स्ट्रिप्स जेबरा को खुण चुसने वाले पारासिट्स से बचाते हैं If you are new to this channel, then subscribe and hit the bell icon for the latest updates. पहला possibilities है, camouflage, यानि different colors ये metals की combination से illusion यानि ब्रहम बेदा करना. कोई scientist का मानना है कि zebra की black and white strips, zebra को बड़े-बड़े grass cover में छूपने के लिए help करते हैं, जिससे tiger और lion जैसे predators यानि सीकरियों से zebra सुरक्षित रहता है, क्योंकि lions color blind होते हैं. लेकिन 2016 की एक study से पता चला है कि अगर zebra कहीं tree-less habitats में है, then lion zebra को आसनी से पेचान सकता है. दूसरा है temperature regulation. कई थियोरी का हिसाब से zebra की black and white strips के बज़े से zebra अपनी body temperature को maintain करता है. Retired Naturalist Allison Cobb, जो कि 40 साल तक zebra strips को लेकर research किया है, उनका मानना है कि जेबरा की black strips की temperature white strips से काफी ज्यादा होता है. 2019 में Allison Cobb ने प्रपोच किया है कि जेबरा की black and white strips में temperature references के वज़े से air flows अच्छा होता है, जिससे जेबरा की body में होने बाले sweats black and white strips में spread होके easily evaporate होते हैं. तीसरा है, mutual recognition. आपकी जानकर ये लिए बता दों, जैसे कि हर एक human being की fingerprints अलग होता है, ठीक उसी तरह, हर एक जेबरा की black and white strips अलग होता है, जिससे एक जेबरा, दूसरे जेबरा को आसनी से पेचान सकता है. चोथा है, confusing blood suckers. एक latest study से पता चला है कि जेबरा की black and white strips की वज़े से, खुन्च उसने वाले parasites में ब्रहम पेदा होता है, जिससे खुन्च उसने वाले parasites calculate नहीं कर पाते हैं कि कि स्पीड में जाने पर जेबरा की skin में land हो सकते हैं. तो दोस्तों, आखिर जेबरा की black and white strips flies को कैसे confuse करता हैं? एक video experiment के लिए बोथ एक domestic horse और एक जेबरा को रखा गया. देखने को मिला की खुन्च उसने वाले parasites बोथ जेबरा और domestic horse की 4 और same rate में घुम रहे हैं. लेकिन जब वो जेबरा की तरफ आते हैं, उनकी speed काफी slow हो जा पारासाइट्स सक्सेसपली लेंडिंग कर पा रहे हैं, लेकिन जब जेबरा की तरफ आते हैं, आइदर black and white strips की 4 और चकर काटते रहते हैं. ये समझने के लिए example लेते हैं. ये figure को देखिए, जो कि cylindrically अपनी vertical axis की 4 और rotate कर रहा है, middle figure. अगर आप इस figure को horizontal ही देखेंगे, आ या फिर strip pattern से भी confuse रहते हैं. तो दोस्तों, जेबरा की strips, flies या पारासेट को confuse करने के पिछे कौन से mechanism काम करता है? इसके ओपर अभी भी research चालू है, लेकिन दो possibilities हो सकता है. एक, जैसे कि हम एक गुमते हुए spoke wheel को देखने पर illusion पैदा होता है, और ऐसा ब्रम पैदा होता है कि wheel different speed में गुम रहा है. सायद जेबरा की black and white strips या check pattern की वज़े से flies या parasite की आँखो में illusion पैदा होता होगा. दूसरी possibilities, सायद check या strip pattern के वज़े से एक object एसी कई similar objects में break हो जाता है, जिससे flies और पारासेट की आँखो में ब्रम पैदा होता होगा. But it's still under research. तो दोस्तो आपको कैसा लगा ये जानके की जेबरा की body में black and white strips होने का reason क्या है? अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा, then like, share with your friends and don't forget to subscribe to my channel. Thank you for watching this video till the end.